यह चल क्या रहा है इस देश में? माज़वा क्या है? कुलवावा में सवाल उठे थे कि साड़े 300 किलो RDX कैसे पहुँचा? DSP दविंदर सिंग का नाम हम सब जानते हैं उसको चुपचाप से नौकरी से बाहर कर दिया नो इंक्वाइरी कि राष्टर हित में नहीं है इसके खिलाफ इंक्वाइरी करना आपको याद है यह क्या हो रहा है इस देश में? कौन करवा रहे हैं यह सब? आतंकी, रियाज, अटारी, भारतिय जनता पार्टी का सदस्य, सक्रिय सदस्य है अब तक हम यह सोचते थे कि साब इनको चुनाव जीतने के लिए हत्कंडे अपनाते हैं लेकिन यह हत्कंडे नहीं हैं, यह आतंकी घटना है कि यह NIA का निर्ने केंद्र सरकार ने कुछ घंटों में ही लिया था तो क्या इन तथियों को छिपाने के लिए लिया था भूलियेगा मत, जैनेंद्र जी, यह वही गुलाबचंद काटारियां हैं जिनका सोराबुदिन फेक एंकाउंटर में, CBI की चार्ट शीट में भी जिक्राया था जो खत्रा इस देश पर अब मंड़ा रहा है मुझे लगता है हम सब को, हम सब की रात की नीन धराम होनी से मुह में राश्ट्रवाद बगल में छूरी उदेपुर में हुई विभत्स, घटना के संदर्ब में कल एक मीडिया ग्रूप ने एक बहुत ही संसनी खेज खुलासा किया जब वो खुलासा हुआ तो उसके बाद हम लोगों ने भी कुछ रिसर्च की इस खुलासे में उदेपुर में जो कनहिया लाल की जगन ने हत्या हुई थी उसका मुख्य आरोपी, रियाज अटारी उसके संबंध भारती जनता पार्टी के नेताओं के साथ उन संबंधों का ये खुलासा कल तीवी पर हम सब ने देखा और फिर सोशल मीडिया पर उस पर काफी चर्चा भी हुई और उसके बाद हमने रिसर्च की और नए तब के सामने आए रियाज अटारी राजिस्थान में भारती जनता पार्टी के कद्दावर नेता पूर्व ग्रह मंत्री राज्य के गुलाब चंद कटारिया जी के अनेक कारिक्रमों में शामिल होते थे वो तस्वीरें आप सब के सामने आपको दी जाएंगे फिर जब हमने रिसर्च की क्योंकि कारिक्रम में तो बस इतना ही बताया गया था तो जब रिसर्च की तो फेस्बुक पर भारती जनता पार्टी के माइनॉरिटी प्रकोष्ट के नेता इर्शाद चैनवाला 30 नवंबर 2018 आज से 4 साल पहले फेस्बुक पोस्ट पर वो और एक और नेता है मुहम्मद ताहिर जो अब लापता है जिनका मोबाइल भी बंद है जब से ये हत्याकांड हुआ तब से वो लापता है तो इर्शाद चैनवाला और मुहम्मद ताहिर मुहम्मद ताहिर के 3 फरवरी 2018 27 अक्टूबर 2019 और 10 अगस्ट 2021 28 नौबर 2019 के पोस्ट हम लोगों ने स्टडी किये उसका अध्याइन किया अब अटारी जो है रियाज अटारी उम्रा करके वहां से कुछ पोस्ट डालते हैं फोटो डालते हैं और उसमें बड़े स्पश्ट तोर पे यह भारती जन्ता पार्टी के नेता मैं पढ़के बताता हूँ उन्होंने क्या पोस्ट डाला क्योंकि हमारी ये स्क्रीन अभी नहीं चल पारी आपके वाटसाइप ग्रूप में विनीज जी डाल रहे हैं यह हमारे बीजेपी कारेकरता उदेपुर राजिस्थान के रियाज अटारी भाईजान ने हमारे वतन हिंदुस्तान में अमनों अमन के लिए दुआओं कर अल्ला हमारे हिंद को सलामत रखे आमीन यह पोस्ट डाली है मुहम्मद ताहिर भाजपा के कारेकरता है मुहम्मद ताहिर कह रहे हैं रियाज अटारी के लिए कि ये हमारे भाजपा, उदेपुर भाजपा के कारेकरता रियाज अतारी, उम्रा करने गए और देश में अमनों अमन की दुआ मंगी, इससे जादा स्वष्ट क्या हो सकता है, भारती जनता पार्टी का कारेकरता, रियाज अतारी, गुलाप चंद कटारिया, गुर्व राज् कामिल होता है, भारती जनता पार्टी के स्थानिय नेता, अपनी फेस्बुक पोस्ट में रियाज भाई, हमारे भारती जनता पार्टी के कारेकरता, रियाज भाई, कहकर संबोधित करते हैं, यह चल क्या रहा है इस देश में, माजवा क्या है, कुल्वावा में सवाल उठे थे कि साड़े 300 किलो RDX कैसे पहुंचा, DSP दविंदर सिंग का नाम हम सब जानते हैं, उसको चुपचाप से नौकरी से बाहर कर दिया, no inquiry की राष्ट्र हित्में नहीं है, इसके खिलाफ inquiry करना आपको याद है, क्या हो रहा है इस देश में, कौन करवार आएगे सब, एक के बाद एक दुरघटनाएं होती हैं, एक के बाद एक हमले होते हैं, और सवाल जीओं के त्यों, कोई जवाब नहीं, कोई उत्तर नहीं, प्रधान मंतरी चुप, ग्रह मंतरी चुप, इन तस्वीरों के बाद, और ये बड़े महतुपूर्टत थे हम सबके सामने आए हैं, आप सोचिए, अगर ये सिर्फ तस्वीर होती हैं, तो चलिए हम सोचते हैं कि किसी सामाजिक कारेकरम की तस्वीरें होंगी, होती हैं राजनेतिक निताओं की, लेकिन ये फेस्बुक पोस्ट करती है कि रियाज अटारी, कनहिया लाल का हत्यारा, आतंकी रियाज अटारी, भारतिय जनता पार्टी का सदस्य, सक्रिय सदस्य है, आज सूर्यास तक हम उम्मीद करते हैं कि ये तथाकतित राज्ट्रवादी पार्टी इस बात का जवाब देगी, इस देश को जवाब की इनजार है, कल सुप्रीम कोट ने, माननी सरोच ने, आयले ने, कुछ बहुत गंभीर टिपणियां की थी, आज इन तत्यों के उजागर होने के पश्चात, उन टिपणियों को फिर से देखना चाहिए, और वो टिपणियां सिर्फ एक नुपुर शर्मा के खिलाफ नहीं थी, नुपुर शर्मा की सामाजिक पहचान भारती जनता पार्टी से बनी है, जब नुपुर शर्मा ने वो अलफाज कहे, पैगंबर साहब के खिलाफ, तब वो भारती जनता पार्टी की अधिकृत प्रवक्ता थी, उसके दस दिन बाद तक नुपुर शर्मा भारती जनता पा पार्टी के लिए हैं आखिर भारती जनता पार्टी और उसके नेता और उसके प्रवक्ता पूरे देश में धार्मिक उन्मात का वातावरन बनाने का प्रयास क्यों कर रहे हैं ये सवाल हमारा पहला हमारा दूसरा सवाल क्या प्रधान मंत्री मोधी और ग्रह मंत्री अमिच श पूरी दुनिया में जाकर, पूरी दुनिया भर की बातें कर वालो मोदी जी से, करते रहेंगे, घूमते रहेंगे, बोलते रहेंगे, विपक्ष को कोसेंगे विदेशों में जाकर, और जो इनकी अपनी पार्टी के लोग, माफ कीजेगा आतंकी घटनाओं में शामिल है इस पर चुप रहेंगे देश चुप नहीं रहने देगा अब आपको और अगर आप नहीं बोलेंगे तो देश बोलेगा क्या भारती जनता पार्टी अपने प्रवक्ताओं नेताओं के जरीए पूरे देश में आग लगाकर धुरुविकरन करके एक चुनावी फायदा उठाने की कोशिश कर रही है अब तक हम ये सोचते थे कि आप इनको चुनाव जीतने के लिए हत्कंडे अपनाते हैं लेकिन ये हत्कंडे नहीं हैं ये आतंकी घटना है देश को तोड़ रहे हैं आपस में हमें लड़वा रहे हैं और इतने बड़े शर्यंत्र में भारती जनता पार्टी का एक सक्रिय सदस्य सरेयाम आरोपी है सरेयाम शामिल है आपने सबने देखा जो ही उदेपुर में ये हत्याकांड हुआ केंद्र ने एनाईय को ये जांच सौपने की बात की हमारे मुख्यमंत्री ने तुरंथ इसका स्वागत किया हम सबने इसको स्वीकार किया लेकिन अब ये नए तत्यों के उजागर होने के पश्चात सवाल उठता है और बड़ा गंभीर सवाल उठता है ये हमारा आखिरी सवाल है क्या भारती जन्ता पार्टी की केंद्र की सरकार ने इन ही कारणों से डर कर जल्दबाजी में एनाईय को ये केस सौपने का निर्णे लिया कारण क्या था ये सवाल एक-एक सवाल बहुत गंभीर है क्योंकि इसमें देश की सुरक्षा देश का एक रहना अखंडता का सवाल आता है और मैंने आपको पुल्वामा का उधारन जान बुच कर दिया आज तक जवाब नहीं मिला है DSP देविंदर सिंग का आज तक माफ कीजेगा मीडिया ने इतना पूछने की भी हिम्मत नहीं की कि देविंदर सिंगर के खिलाफ कारवाई क्यों नहीं हो रही क्यों चुपचाप उसको नौकरी से बाहर कर दिया और क्यों उसके और में है कि देश हित्में ये आवशक है कि इनके खिलाफ को inquiry न हो, वो order भी मैं आपको अभी साजा करता हूँ, विनीद भाई मैं आपको भेज रहा हूँ, वो भी इनसे आप साजा करिएगा, आपके सवाल इसी मुद्दे पर हो तो जादा अच्छा रहेगा, कॉंग्रेस की बात नहीं है, अब देश भारती जनता पार इक्रम में वो अलग बात होती है, वो हो सकता है, आप पत्रकार हैं, आपके साथ भी कोई लोग चित्र खिचवाते हैं, अपना सेल्पी खिचवाते हैं, यह तो और ज्यादा गंभीर है कि फेस्बुक पोस्ट पे लिखा जा रहा है कि रियाज अटारी भारती जनता पुदेपुर के कारे करता उम्रा गए, वहाँ उन्होंने यह सब दुआएं मांगी, आज की नहीं है यह पोस्ट, 2018, 2019, 2020, 2021 की तमाम पोस्ट मैं आपको भेज रहा हूँ, देखिए यह देश का सवाल है, सिर्फ आरोप तक सीमित रखने की तो कोई सवाल ही नहीं उड़ता, माननीय मुख्यमंत्री अशोग गहलोजी के संग्यान में यह तथ्य आये हैं, सरकार है, वो सलह मश्विरा करके नियम कानून सम्मत कदम उठाएगी और आपको बहुत जल्दी उसकी जानकारी भी दी जाएगी, रही बात एना यह कि तो हम यह सवाल उठा रहे हैं अब, स्वागत किया था अशोग गहलोजी ने भी और उन्होंने कहा था कि मेरी पुलीस और मेरा प्रशासन एना यह को पूरा समर्थन देगा, पूरा सयोग देगा, और हमने इस मंच से बैठ कर एना यह को सुपुर्द करने का स्वागत किया था, लेकिन यह नए तथ्यों के जिनका सौराबोदिन फेक एनकाउंटर में CBI की चार्च शीट में भी दिकराया था